Taxonomic Publications. हमने ये डिस्कस किया कि जब तक एक टैक्सोनॉमिक वर्क जो किसी भी रिसर्चर्स ने परफॉर्म किया है उसको पब्लिश नहीं किया जाता, उस अनपब्लिश्ड काम की वर्थ नहीं होती, क्योंकि ये जो अनपब्लिश्ड लिटरेचर होता है या अनपब्लिश्ड डाटा होता है, इसके बारे में दूसरे लोगों तक इंफॉर्मेशन उस वक्त तक नहीं पहुंचती जब तक उसको किसी फोरम के ऊपर पब्लिश ना किया जाए। हमने पब्लिकेशंस की डिफरेंट टाइप्स देखी, हमने रिव्यू आर्टिकल की बात की, हमने शॉर्ट रिसर्च पेपर की बात की। शॉर्ट रिसर्च पेपर के अंदर हमने देखा कि उसके अंदर हम ब्रीफ डिस्क्रिप्शन देते हैं किसी स्पीशीज की, सब स्पीशीज की। आमतौर पर इसके अंदर हम कीज को शामिल नहीं करते। और रिव्यू के अंदर हमने देखा कि रिव्यू के अंदर हम जो प्रीवियस वर्क होता है किसी एक ख़ास टैक्सा के ऊपर जो कि स्कैटर्ड फॉर्म के अंदर मौजूद होता है, उसको इकट्ठा किया जाता है और किसी एक जगह पर पब्लिश किया जाता है। इस किस्म का वर्क जो टैक्सोनॉमिस्ट रिव्यूज लिखना चाहते हों, रिविजन्स लिखना चाहते हों, मोनोग्राफ लिखना चाहते हों, उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। अब जो नेक्स्ट कैटेगरी है पब्लिकेशन की वो रिविजन्स हैं। रिविजन्स क्या है? Revisions are representation of new material और new interpretations that have been integrated with the previous knowledge with brief summaries. यानी यहां पे अगर किसी खास टैक्सा के ऊपर पहले काफी काम हुआ लेकिन बहुत सारा टाइम गुजर गया और इस टाइम के दौरान बहुत सारी नई डिस्कवरीज हुई, उस टैक्सा के मुतालिक बहुत सारी नई स्पीशीज का इजाफा हुआ, तो इस सूरत में ज़रूरी होता है कि उस टैक्सा को रिवाइज किया जाए। तो टैक्सोनॉमिस्ट जब काफ़ी मवाद उनके पास जमा हो जाता है तो वो जो प्रीवियस डाटा है उसको अपडेट करते हैं, उसकी रिवीजन करते हैं। इस किस्म की जो पब्लिकेशन है इनको रिविजन्स कहते हैं। अब रिविजन्स को लिखने के लिए हम क्या करते हैं कि पार्टिकुलर टैक्सा या पार्टिकुलर ग्रुप की सिलेक्शन करते हैं और आमतौर पर जब हम रिविजन्स करते हैं तो इसमें हम किसी सुपर फैमिली को शामिल करते हैं, फैमिली या फिर पार्ट ऑफ फैमिली। उसके अलावा हम जीनस या सब स्पीशीज या स्पीशीज की रिवीजन भी कर सकते हैं। अब इसमें अगर जो रिवीजन है वो जीनस की है तो इसको जेनरिक रिवीजन कहेंगे, और अगर रिवीजन स्पीशीज की है तो इसको स्पीशीज रिवीजन कहेंगे। उसके अलावा जब हम रिवीजन करते हैं तो इसके अंदर क्या-क्या चीज़ हम इंक्लूड कर सकते हैं। इसके अंदर रीडिस्क्रिप्शन और diagnosis of little known taxa, यानी ऐसा टैक्सा जिसके बारे में पहले कम इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। उसके अलावा हम इसके अंदर लिस्ट ऑफ साइनोनिमी और उसके बाद हम जो कीज हैं वो भी शामिल कर सकते हैं। जो शॉर्ट रिसर्च पेपर था उसके अंदर हमने देखा था कि वहां पे हम जो कीज हैं आइडेंटिफिकेशन के लिए जो इस्तेमाल की जाती हैं किसी पार्टिकुलर टैक्सा के लिए, वो हम शॉर्ट रिसर्च पेपर के अंदर शामिल नहीं करते, लेकिन रिविजन्स के अंदर हम कीज को शामिल कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट पब्लिकेशन की टाइप है वो मोनोग्राफ है। मोनोग्राफ क्या है? Monograph is a comprehensive systematic study of particular taxonomic group, यानी कोई भी टैक्सोनॉमिक ग्रुप है उसकी अगर कोई कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी करना चाहता है, यानी उसकी डिटेल तमाम एस्पेक्ट्स के ऊपर, आमतौर पर जो मोनोग्राफ है ये टैक्सॉन बेस्ड होता है, ये ज्योग्राफी बेस्ड नहीं होता। और जब मोनोग्राफ लिखना हो तो मोनोग्राफ लिखने के लिए बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन चाहिए होती है, यानी जो रिसर्चर मोनोग्राफ लिखना चाहता है उसके पास उस पार्टिकुलर टैक्सा के मुतालिक बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन हो, ऐसा सिर्फ एक एक्सपीरियंस और स्पेशलिस्ट जो रिसर्चर है वो ही कर सकता है, उसके पास ही ये डिटेल इंफॉर्मेशन अवेलेबल हो सकती है।